भगवान श्री रामकृष्ण देव, श्री माँ शारदा देवी एवं स्वामी विवेकानंद की कृपा से हम सब दिव्य Satsang का आनंद ले रहे हैं। कल हमने प्रश्न जो लिया था कि जब जीवन में बहुत अधिक समस्याएँ हो जाती हैं तब क्या किया जाए। कभी-कभी समस्या ऐसी विकराल होती है जबकि कुछ लोग उसको सहन नहीं कर पाते हैं और आत्महत्या कर लेते हैं। तो ऐसी भयंकर समस्या जब जीवन में आती है कभी-कभी तो क्या करना चाहिए? हमने कहा था कि आत्महत्या उसका विकल्प नहीं है, क्योंकि वह रिवर्स जर्नी है। आत्महत्या करने से फिर ऐसा कहा जाता है कि प्रेत योनि में जाना पड़ेगा और फिर से वही कर्म प्रारब्ध को पूरा करने के लिए फिर से उसी स्थिति में आना पड़ेगा। तो इतना एक्स्ट्रा सफरिंग होगा, एक्स्ट्रा अधिक और भी दुख होगा, और फिर भी और बाकी वही परिस्थिति को तो सामना करना ही पड़ेगा। तो उसका उपाय क्या है? उपाय एकमात्र है, आध्यात्मिक उपाय ही एकमात्र उपाय है। और वह कैसे है, वही हमने कहा था। I Q, E Q और एस क्यू की बात कही थी कि I Q हमको सिखाएगा जीवन का खेल कैसे खेलें बुद्धिमत्तापूर्वक, परंतु जब जीवन में परिस्थितियाँ बदल जाती हैं, बहुत सारी कठिनाइयाँ आती हैं, हमारे मन में भी उसका रिएक्शन होता है, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ये इमोशंस आते हैं, इनको नियंत्रित करना पड़ता है, ये सब मैनेज, मैनेजमेंट करना पड़ता है समस्याओं का। तो जीवन की जब परिस्थितियाँ बदलती हैं तब अपनी मनस्थिति को बदल करके उन परिस्थितियों को अच्छी तरह से उसका सामना करना और गेम को, जीवन रूपी खेल को अच्छी तरह खेलना, ये हमें ईक्यू सिखाएगा, इमोशनल इंटेलिजेंस। परंतु कभी-कभी जैसे समस्या बहुत अधिक हो गई तब हमें खेल से ऊपर उठना होगा, मानो बाउंड्री लाइन से बाहर जाना पड़ेगा, आउट ऑफ द बॉक्स सोचना होगा। मानो ट्रैफिक जाम है, बहुत ट्रैफिक जाम है, हैवी ट्रैफिक जाम है, तो एकमात्र उपाय है फ्लाईओवर से जाना। फ्लाईओवर से जाने का नाम है डेवलपमेंट ऑफ एसक्यू, जहाँ पर कि हम इस धरातल पर नहीं रहेंगे। ये पूरा जो धरातल है, हम संसार में हैं, माया में हैं। ये माया क्या है? समय, स्थल, काल की मर्यादा, समय, काल, टाइम, स्पेस और कॉजेशन, ये तीन सौ मिलकर के माया होती है। जो एब्सोल्यूट है वह माया से पर है। हम लोग माया के भीतर में हैं। जब तक भी हम माया के भीतर में हैं, हम उन समस्याओं, कुछ कुछ मूलभूत समस्याओं को हम सॉल्व नहीं कर सकते, उसका समाधान नहीं कर सकते। क्यों? बड़ी विकराल समस्याएँ हैं। तो हमें ऊपर उठना होगा, मानसिक धरातल से ऊपर उठना होगा। अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश, इन सबसे ऊपर उठना होगा। आनंदमय कोश में जाना होगा। उसके ऊपर भी है जो आत्मा, उसमें यदि हम प्रतिष्ठित हो सके तब तो बहुत ही अच्छा है। पर वो तो कब हो सकता है, वह तो बहुत लंबी प्रक्रिया है आत्म साक्षात्कार की। परंतु उसके पहले जो आनंदमय कोश है उसमें भी यदि हम पहुंच जाते हैं तो या ध्यान का आनंद या भजन का आनंद, इस आनंद के द्वारा, या सेवा का आनंद, निस्वार्थ सेवा का आनंद, इन सब के द्वारा हमारा एसक्यू डेवलप होगा, स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस। तो speech IQ will tell you how to play the game of life, EQ will tell you how to play the game of life under change circumstances with change strategies. SQ will tell you why to play the game of life, why are we here on this earth, and how to go beyond this earthly atmosphere, how to go beyond all these problems. ये बियॉन्ड जाने की बात है। टाइम स्पेस एंड कॉजेशन के परे की जो एब्सोल्यूट है उसकी जब तक ग्लिम्स हमको नहीं मिलती है, उसके साथ हमारा टच नहीं होता है, तब तक हम कुछ कुछ मूलभूत ऐसी समस्याओं को हम लोग उस प्रकार से फेस नहीं कर सकते हैं। और इसीलिए development of SQ is a must in our education system. पता नहीं हम लोगों ने रिकमेंड किया है कि एसक्यू इज़ ए मस्ट, और इसका हमको साइंटिफिक प्रूफ मिल गया है किस प्रकार से हमारे न्यूरोलॉजिकली भी प्रूफ मिले हैं, साइकोलॉजिकल प्रूफ मिले हैं, बायोलॉजिकल प्रूफ मिले हैं, ये सब की चर्चा इन किताबों में की गई है। तो when there is a scientific evidence about the about SQ, तो उसको डेवलप करने की बहुत आवश्यकता है। तो हमारे जीवन में हम परीक्षा, परीक्षा में कैसे पास हुए, परीक्षा में ग्रेड कैसे अच्छा मिले, उसकी हम परीक्षा जब हम ट्रेनिंग दे रहे हैं, एजुकेशन दे रहे हैं, परंतु जीवन रूपी परीक्षा में जब समस्याएं आती हैं उसको कैसे फेस करें, फेलियर्स आते हैं तो उसको कैसे फेस करें, इसकी कोई ट्रेनिंग, इसकी कोई शिक्षा हमारी एजुकेशन सिस्टम में नहीं है। और ये development of SQ will tell us how to go beyond these problems, how to face this problem squarely after transcending them.
Man has a unique capacity of transcending himself and perceiving himself in the act of perception, जैसा हमने कहा था, लिंकन बार्नेट ने कहा आइंस्टाइन इन द यूनिवर्स में। ये कैपेसिटी है मनुष्य के पास, पर उसके लिए उसको साधना करनी पड़ेगी, डेवलप करने का एसक्यू। और वो एसक्यू डेवलप करने के लिए बहुत सुंदर उपाय स्वामी विवेकानंद ने आधुनिक मानव के लिए समन्वयात्मक योग हमारे समक्ष रखा है। उस दिन हमने हमने कल कहा था कि दिव्यता जो है वो निहित है, अंतर्निहित है, हमको इम्पोर्ट करने की आवश्यकता नहीं है, भीतर ही है, पर उसको अभिव्यक्त करना पड़ेगा। अभी सोई हुई उसके जगाना पड़ेगा। इसीलिए स्वामी जी का उठो जागो उठो जागो, ये अंदर की दिव्यता को जगाने का बार बार आह्वान कर रहे हैं। और ये कैसे होगा? चार उपाय बताए, राजयोग, भक्ति योग, ज्ञान योग, कर्म योग। ध्यान, प्रार्थना, निस्वार्थ सेवा और चिंतन। तो इन उपायों के द्वारा जब हम उस उस ट्रांसेंडेंटल लेवल पर जाते हैं, तब ये सब समस्याएँ इतनी छोटी छोटी हो जाती। अभी समस्या विकराल लगती है। आप एरोप्लेन में जाइए, इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग, सेवन स्टोरीड बिल्डिंग, ये सब बिल्डिंग इतनी छोटी छोटी दिखती है एरोप्लेन से, इतनी छोटी छोटी। उसी प्रकार से जब हमारा मानसिक लेवल, जब हमारा खुद का कॉन्शियसनेस लेवल जब ऊपर उठ जाता है, आध्यात्मिक स्टेज में हम जाते हैं, चाहे किसी योग के माध्यम से, तब ये जो समस्याएँ हैं वो हमारे लिए फिर बौनी प्रतीत होती है। और तब हमें हिम्मत आती है और तब बहादुरी आती है और तब ये जो फुलिश आइडिया है कि केवल देह को छोड़ने से ही हमारी गेम छूट जाएगी, गेम ऐसे छूटती नहीं है, तो गेम तो चलती रहेगी, पुनरपि जन्मम पुनरपि मरणम जैसा कहा, तो गेम से ऊपर उठने का एकमात्र रास्ता है ये चार योगों का समन्वय। और उस प्रकार से उठ करके जब हम इसको करेंगे तब हमारे लिए होगा। स्वामी विवेकानंद ने बहुत अच्छा समन्वय योग की बात कही है। किसी ने कहा कि जिसने आत्महत्या की वो उसके पेंडिंग लिस्ट में एक काम ये भी था, preparing a documentary on Swami Vivekananda. यदि वो डॉक्यूमेंट्री स्वामी विवेकानंद पर बना लेता पहले तो ये नौबत नहीं आती। क्यों? डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए स्वामी विवेकानंद की किताबें पढ़ता तो ऑलरेडी ऑटोमेटिकली ये स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस, एसक्यू डेवलपमेंट की सब बात, दिव्यता के अभिव्यक्त करने की बात, ये सब करने से, थोड़ा सा ध्यान वगैरह करने से वह इसको अतिक्रमण कर सकता था और ये अवॉइड हो सकता था, ऐसा हमारा मानना है। क्योंकि एक बहुत फेमस हॉलीवुड एक्ट्रेस है, बॉलीवुड एक्ट्रेस है, तो उसने हमारे बम्बई की हॉस्पिटल के लिए बहुत बड़ा दान दिया जब उसका रिनोवेशन हो रहा था। फिर उसको निमंत्रण दिया गया था युवा सम्मेलन में, बारह जनवरी को नेशनल यूथ डे था, तीन चार साल पहले की बात है। तो उस समय हमारे उस स्वामी जी ने कहा कि किस प्रकार से स्वामी विवेकानंद के किताबों को पढ़ कर के उनके विचारों से प्रेरित होकर के कितने लोग आत्महत्या में से बच गए, कितने लोगों को नया जीवन मिला, उनसे इंस्पिरेशन मिला, ये सब बातें बता रहे थे, एग्जाम्पल दे रहे थे। तो उसके बाद उसने कहा कि मेरा एग्जाम्पल क्यों नहीं दिया? <laughs> हमको क्या पता। तब उसने कहा कि मैं यहाँ पर आती थी, बुक स्टोर में आकर के किताबें ले जाती स्वामी विवेकानंद की, बहुत डिप्रेशन में थी और उस समय स्वामी विवेकानंद की किताबों ने मुझे बचाया है। तो मुझे लगता है कि इन्होंने भी, सुशांत सिंह ने, राजपूत ने भी यदि करते किताब पढ़ लेते स्वामी जी की और ये सब थोड़ा प्रैक्टिस करते चार योग, तो हो सकता है उनको ये सभी समस्याओं से ऊपर उठने की लिफ्ट मिल जाती, तो कुछ सिचुएशन अलग होती। फिर चाहे कोई भी रीज़न हो, नेपोटिज्म बोलते हैं आजकल कि ये केवल वो ब्रेकअप नहीं था पर और भी बहुत सारी समस्याएं थी उसकी, और चार उसकी, उसके कलीग्स ये भी आत्महत्या कर ली अभी अभी पंद्रह दिन में, तो कुछ ना कुछ दाल में काला है। तो जो भी होगा, कोई भी प्रकार का समस्या, किसी भी प्रकार की समस्या हो, ये सबसे ऊपर उठने के लिए S Q will help us. तो ये development of S Q through this four yogas, जिसकी हम लोग फोर योगास की विस्तृत बात हम लोग इंटरनेशनल योगा डे इक्कीस जून को थोड़ा सा करेंगे। तो आज हम एग्जाम्पल देना चाहेंगे। हमने कहा कि स्वामी विवेकानंद ने अपने जीवन में जब थे तब भी कितने लोगों को नया जीवन दिया, उसमें से एक एग्जाम्पल मैं देना चाहूँगा। जब स्वामी विवेकानंद शिकागो धर्मसभा में अपना ऐतिहासिक भाषण दिया 1893 में, 11 सितंबर 1893 में वो ऐतिहासिक दिन था, और उसके बाद में पूरा और भी कुछ भाषण दी पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन में, फिर वहीं शिकागो में रह गए कुछ समय के लिए और कुल साढ़े तीन साल वहाँ यूरोप अमेरिका में रहे। फिर 1897 में वापस आए। तो उस समय 1894 तक में काफ़ी पॉपुलर हो गए थे वो वहाँ पर अमेरिका में, इसलिए उनको वहाँ रहना पड़ा और सब जगह प्रवचन करने जाते थे। उस समय की बात है। उस समय मैडम एम्मा कॉल्वे, बहुत ही famous opera singer, she was at the top of her career at that time. Original France की थी, उसकी शिक्षा दीक्षा फ्रांस में ही हुई, पर बाद में एक साल पहले वो अमेरिका आ गई थी। अमेरिका में यह जो मेट्रोपॉलिटन ओपेरा कंपनी, उसके साथ उसका कॉन्ट्रैक्ट हुआ, तो उसके माध्यम से उसने बहुत सारे कार्यक्रम अमेरिका में किए। एक बार वो परफॉर्मेंस दे रही थी तो फर्स्ट सीन तो हो गया, बहुत ही अच्छा हुआ, सबने बहुत अपलॉड किया।
फिर टी ब्रेक के लिए गई, फिर वापस सेकंड सीन के लिए आई। तो सेकंड सीन के समय उसके मन में एक बड़ी विषाद की भावना आई। उसका मन एकदम विषाद युक्त हो गया, नर्वस हो गया। वो तो कभी नर्वस होने वाली थी ही नहीं, इतनी उसकी प्रसिद्ध सुप्रसिद्ध गायिका, पर उसके मन में विषाद आ गया और वो कैसे भी करके उसने द्वितीय जो उसका सत्र था, सेशन पूरा किया। फिर उसने मैनेजर को बोली, डॉटर जल करके ख़त्म हो गई थी इन एन एक्सीडेंट, बल जल करके भस्म हो गई थी। और वही एकमात्र उसका सहारा था, एकमात्र उसका, उसी के सहारे वो टिकी हुई थी। उसके जीवन में बहुत उसकी करुण घट, करुण जीवनी है। तो ये कैसे भी करके अपनी डॉटर के भरोसे वही उसका, उसकी मानो जीवन की डोर थी। ये जब मर गई, उसका न्यूज़ मिला तो वो कॉल एकदम बेहोश हो गई। और फिर उसके बाद में इसके मन में इतने सारे इतना डिप्रेशन आ गया, इतनी निराशा, इतनी हताशा, डिप्रेशन में चली गई। और फिर उसने सोचा एकमात्र इसका उपाय एक ही है, आत्महत्या। उसकी एक फ्रेंड ने कहा कि यहाँ पर स्वामी विवेकानंद आए हैं, why don't you meet him and take advice from him, शायद तुमको मन की शांति मिल जाए, कुछ उपाय मिल जाए। कालवे ने कहा मुझे किसी के पास नहीं जाना है, मुझे भारतीय दर्शन वगैरह में कोई इंटरेस्ट भी नहीं है, भारतीय दर्शन में मुझे श्रद्धा भी नहीं है, वो तो क्या दर्शन की बात करेंगे, वेदांत की बात करेंगे, वो सब में मुझे इंटरेस्ट ही नहीं है, I am not interested. नहीं गई। और पास का जो तालाब था उसके घर में उस घर में, उस तालाब में डूबने के लिए, मरने के लिए गई। आश्चर्य की बात, वो तालाब की तरफ जा रही है और उसके पैर उस तरफ जा रहे थे, पैर उसकर ले गए उसको जहाँ स्वामी विवेकानंद रहते थे, मिसेस हेल के यहाँ, शिकागो में। वो जाकर के देखती मिसेस हेल के रेसिडेंस पर आ गई। अरे इस यहीं पर तो आने की बात थी, यहीं पर आने को कहा था मेरी फ्रेंड ने, पर फिर भी बोला नहीं नहीं नहीं, अंदर नहीं जाना है, वापस गई। फिर दूसरे दिन ऐसा ही हुआ, चार बार ऐसा ही हुआ। वो जाती है तालाब में डूबने के लिए, उसके पैर उसको ले जाते हैं जहाँ स्वामी विवेकानंद रहते थे। पांचवें दिन फिर पांचवी बार में उसने हिम्मत करके कॉल बेल दबाई, भीतर गई और आ, उसको उसने अपनी फ्रेंड से कहा ठीक है, मेरा जब पैर उधर जाता है तो तुम मेरे लिए मुलाकात का इंटरव्यू मेरा फिक्स करो। तो उसको बोला गया था कि स्वामी विवेकानंद जब तक तुमसे बात न करें उनसे बात मत करना। वो गई स्वामी विवेकानंद के कमरे में, उनके स्टडी रूम में। स्वामी विवेकानंद उस समय ध्यान की अवस्था में थे, ध्यान की मुद्रा में बैठे थे। और जब वो आई तब उन्होंने इतना ही कहा, प्लीज़ कम, बड़े प्रेम से कहा, पर आंखें उनकी नीचे थी, आंखें उठाया नहीं स्वामी जी ने। और वो बैठी, स्वामी जी कुछ भी नहीं बोले। इसको भी बोला गया था जब तक स्वामी जी कुछ नहीं बोलेंगे कुछ नहीं बोलना है। स्वामी जी ने कुछ समय तक ध्यान किया। वो ध्यान के जो वाइब्रेशन है उसकी असर इस पर हुई और एकदम पता नहीं उसको अद्भुत मन की शांति मिलने लगी। कुछ भी बात भी नहीं की थी उसने, तो बोली भी नहीं थी। उनकी उपस्थिति, ये जो वाइब्रेशन की जो असर होती ध्यान की, इसका ये प्रमाण है, क्योंकि उसने खुद ने लिखा है अपनी ऑटोबायोग्राफी में। Madam Elva Emma Calve, she was a very popular singer, तो उनकी ऑटोबायोग्राफी बहुत बिकी है। तो उसमें वो लिखती है कि इस प्रकार से अद्भुत मन में शांति मिली, बैठने से ही, बात भी नहीं की कुछ, केवल प्रेजेंस का इतना फर्क पड़ा। और बाद में स्वामी जी ने बिना आंख उठाए कहा, my dear daughter, you are so restless, इतनी तुम अशांत हो, बी काम, बी काम।
शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। और फिर स्वामी विवेकानंद जी ने मैडम कालवे के जीवन की कई घटनाओं का वर्णन किया, जिसके बारे में मैडम कालवे के सिवा कोई नहीं जानता था, उसकी फ्रेंड भी नहीं जानती थी, पूर्व जीवन की बातें सब कुछ नहीं जानती थी, कोई नहीं जानता था। ये सब बातें जब बताई स्वामी विवेकानंद ने, तब वो उत्तेजित हो गई। Who has told all this to you? किसने आपको ये सब बातें बताई? तो छोटी बच्ची की तरफ जैसे देखते हैं, ऐसा स्वामी जी ने देख कर कहा, do you think it is necessary? क्या ये आवश्यक है? मैं तुम्हारी जीवन को उसी प्रकार से देख रहा हूँ जैसे एक किताब को देखता हूँ। किताब को जैसा पढ़ते हैं ऐसा तुम्हारा जीवन सब मेरे सामने है और सब मैंने देख लिया है। उसके बाद में स्वामी जी ने बहुत सारी बातें की जिसका उसका उल्लेख उसकी ऑटोबायोग्राफी में नहीं है। उसने कहा जब मैं उठने लगी तब स्वामी जी ने कहा, be calm and forget about what has happened, जो हुआ सो हो गया, अब नया जीवन शुरू करो, be gay and happy and be cheerful, फिर से आनंदी बन जाओ। पहले जैसे आनंद की पक्षी थी तुम थी और आनंद के पक्षी के समान गाना करती थी। Your art demands it, your art demands it. ये तुम्हारी आर्ट जो है और जितनी तुम्हारी इमोशंस हैं, transmute your emotions into creative art, उनको ट्रांसमिट कर दो। इन भावनाओं को, ये जो तुम्हारे आते हैं उसको, उसका ट्रांसमिट कर दो, उसको परिवर्तित कर दो कुछ क्रिएटिविटी में। क्रिएटिव, क्रिएटिविटी जितनी तुम्हें बढ़ेगी तो ये भावनाएँ उस प्रकार से उस दिशा में चली जाएगी। और फिर तुम इस प्रकार, फिर थोड़ा मेडिटेशन भी शायद सीखा है, ऐसा बोलती है मैडम कालवे कि मैंने थोड़ा सा मेडिटेशन भी सीखा था। तो जो भी होगा उसको नया जीवन मिला, फिर से वो आनंदित हो गई, हाँ, फिर से प्रफुल्लमयी हो गई। She again became cheerful and gay and happy as told by Swami ji. Started doing so many programs, बहुत सारे प्रोग्राम किए। फिर अठारह सौ निन्यानवे में जब स्वामी विवेकानंद दूसरी बार आए पेरिस की कांग्रेस में भाग लेने के लिए, तो उस समय पेरिस में थी, तो वहाँ फिर से उनको मिली। और फिर 1900 में, 1900 में स्वामी विवेकानंद कुछ अपने पाश्चात्य शिष्यों के साथ इजिप्ट और मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ और ईस्ट यूरोप कंट्रीज़, इजिप्ट वगैरह की, ये सब की उन्होंने यात्रा की, उसमें वो शामिल थी। तो उसमें कई घटनाओं का वर्णन उन्होंने किया है और अपनी बायोग्राफी में एक ही बात बोलती है कि Swami ji had a wonderful way of convincing you and of driving the point straight into your mind, straight into your heart. कैसे? कि उनके पास एक विशेष कला थी, वो एग्जाम्पल के द्वारा, उदाहरण के द्वारा अपनी बात को समझा देते थे। एक बार मैडम कालवे ने कहा, जब वो वेदांत की बात हुई कि हमारा काम है, what is the ultimate aim of Vedanta? To become one with Satchit Anand, existence knowledge absolute, existence absolute, knowledge absolute, bliss absolute, Satchit Anand, इसकी प्राप्ति हो गई, जीवन का उद्देश्य पूर्ण हो गया, पूर्ण विराम। सच्चित आनंद रूपी सागर में हमको अपने आप को विसर्जित कर देना, बस यहाँ पर हो गया। तो उसने कहा नहीं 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 नहीं, मैं विसर्जित होना नहीं चाहती, मैं मुक्ति नहीं चाहता हूँ। What will happen to my individuality? Swami ji उसको बाद में कहते हैं, यहाँ वेस्टर्न कंट्रीज में जब आता हूँ, जब ये बात करता हूँ मुक्ति की और ये beyond time sense space, time space and causation जाने की, बियॉन्ड माया जाने की, तो पहला प्रश्न पूछते हैं what will happen to my individuality? और स्वामी जी उसको बहुत मजाक के रूप में कहते what will happen to my individuality, ऐसा धीरे धीरे करके ब्रेक करके इंडिविजुअलिटी, मेरा क्या होगा, मतलब वो अहंकार, मेरा अहंकार, मुझे अपना अहंकार नहीं छोड़ना है, यही बात है। मैं इस प्रकार से अपने आप को खोना नहीं चाहती हूँ। स्वामी जी ने कहा हंसते हुए, देखो तुम्हारे समान ही मूर्ख <laughs> तुम्हारे समान ही मूर्ख एक पानी की बूंद थी, वो आकर के समुद्र में गिर गई, तुम्हारे समान रोने लग गई, अरे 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 मेरा तो अस्तित्व खत्म हो गया, मैं तो समुद्र में मिल गई, मेरा अस्तित्व खत्म हो गया। वो बूंद रोने लग गई। तो समुद्र ने कहा तुम रोती क्यों हो? अरे तुम, तुम्हारा अंत कहाँ हुआ है? तुम तो इतने सारे तुम्हारे भाई बहन जो ड्रॉपलेट है उनके साथ मिलकर भी उनके साथ एक हो गई हो, तुम्हारा अस्तित्व खत्म नहीं हुआ। और फिर भी यदि तुमको अपना अस्तित्व चाहिए तो चिंता मत करो, रो मत, सूर्य की किरणें आएगी तो सूखा करके फिर से तुमको ऊपर ले जाएगी और फिर वर्षा के रूप में तुमको ड्रॉप करेगी, तब तुम लोगों का कल्याण करना, उनको वर्षा की बहुत आवश्यकता है। रो मत, जीवन दूसरों के कल्याण के लिए है और तुम जो आ रही हो सच्चिदानंद रूपी सागर में जो जा रही हो वह भी दूसरों के कल्याण के लिए। तो सच्चिदानंद रूपी सागर में जाना मतलब अपने आप को विलीन करना नहीं है, अपने आप को कृतार्थ करना है। जो हमारा मूल स्वरूप है उसमें going back, it is not going away, यह अपने आप को ख़त्म कर देने का नहीं है, going back to our original state जहाँ से हम आए हैं। तो इस प्रकार से स्वामी विवेकानंद उसको समझाया करते थे। तो बाद में स्वामी विवेकानंद जी की महासमाधि 1902, उसके बाद भी उस तब तक वो स्वामी जी के साथ पत्राचार करती रहती थी, बहुत सारा, अ, उनकी सलाह भी लेती रहती थी। और 1910 में उसका, उसका बर्थ, अ, बर्थ है नाइनटीन, एटीन सिक्सटी फाइव, और वो she was long life बाद में उसने जिया, और 1942 में, 1942 में उसका शरीर गया लास्ट में फ्रांस में। पर उसके पहले 1910 में वो बेलूर मठ आई थी। बेलूर मठ आई तब उसने तो स्वामी जो हमारा रामकृष्ण देव का पुराना मंदिर है बेलूर मठ में, वहाँ पर उसने, अ, हमारे जो उस समय के रामकृष्ण देव के सन्यासी शिष्य थे उनके कहने पर कुछ गीत भी गाए, भजन गाए, कुछ गीत गाए, और सब अपने संस्मरण कहे किस प्रकार से स्वामी विवेकानंद जी ने उनको बचाया, किस प्रकार से हम इजिप्ट वगैरह की यात्रा की। ये संस्मरण कहा कि मैं आज यदि जो कुछ भी हूँ, यदि आज जीवित हूँ, वो स्वामी विवेकानंद के कारण है, उनके बिना मेरे को ये नया जीवन नहीं मिलता। तो इस प्रकार से स्वामी विवेकानंद अपने जीवन काल में कितने ही लोगों को प्रेरित किया, उस वेदांत के उस संदेश के द्वारा कितने लोगों को नया जीवन मिला, कितने लोग तो आत्महत्या में से बच गए। और आज उनकी पुस्तकें, पुस्तकों में इतना कमाल है, इतना, इतनी पावर है, इतनी शक्ति है उनकी पुस्तकें। उस दिन हमने कहा था, एग्जाम्पल दिया था किस प्रकार से ये अन्ना हजारे कैसे बच गए थे। ऐसे कितने लोग हैं जो कि ये स्वामी विवेकानंद की किताब पढ़ करके भी आज भी नया जीवन पा, पा रहे हैं, हताशा निराशा को छोड़ करके ये एक ऊंचे लेवल पर जा करके एसक्यू को प्राप्त करके और इन सभी ऐसी समस्याएं जो मानसिक धरातल पर हम जाते लगता है कि इन समस्याओं का कोई समाधान नहीं है और उससे संग्राम करना हमारे लिए असंभव है, परंतु यह ऊपर उठ करके, तो उसके जैसे बताया माया के ऊपर उठने का तीन ही उपाय, या तो ध्यान में जाइए, या ज्ञान चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम, मैं मन नहीं हूँ, बुद्धि नहीं हूँ, चित्त नहीं, अहंकार नहीं हूँ, चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम, और मैं इस माया से पर हूँ। और तीसरा उपाय है भक्ति का, दैवी येषा गुणमयी मम माया दुरत्यया मामे ये प्रपद्यन्ते माया में ताम तरन्ति ते। यह जो मेरी माया है त्रिगुणमयी, ये बहुत कठिन है, उसको अतिक्रम, अतिक्रमण करना बहुत कठिन है।
परंतु तो उपाय क्या है? मायाधीश के शरण में जाने से हम इस माया के, तो ये जितनी समस्याएं हैं ये सब माया के अंदर अंतर्गत है, तो हम उसको माया को अतिक्रमण करेंगे। ये कैसे हो सकता है? मायाधीश की शरण में जाएं तो सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणं व्रज अहम त्वा सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच। भगवान श्री कृष्ण ने कितना प्रॉमिस दिया है, जो भी तुम्हारी चिंता सब छोड़ दो, आओ मेरे पास, तुमको सब चिंताओं से मुक्त कर दूंगा, चिंता मत करो, मेरे पास आ जाओ, मेरी शरण में आ जाओ। ये आह्वान करते हैं भगवान। इसलिए हमारे पास कोई भी कितनी भी बड़ी समस्या हो, यदि हमको लगता है कि हम हमारे द्वारा ये समस्या का समाधान नहीं हो सकता है, हम चारों ओर से घिर गए हैं शत्रुओं से, बाह्य शत्रु, भीतर के शत्रु, अब हमारे पास कुछ भी सब नहीं है, कुछ भी शस्त्र हमारे पास बाकी नहीं रहा, तब हमारे पास एकमात्र शस्त्र रहता है शरणागति का। और उसी समय सच्ची शरणागति आती है सचमुच में। तो जब तक हम अपने आप को निस्सहारा नहीं समझेंगे, जब तक कि हमारा ईगो थोड़ा सा भी बाकी है, जब तक कि हमारा अहंकार बाकी नहीं, मैं लड़ लूँगा, मैं कर लूँगा, वो जब ईगो पूरा क्रश हो गया, that is the time when we can really surrender. तो ये सरेंडर जब हम करते हैं टू गॉड, तो इन सब समस्याओं से, और यही एकमात्र समाधान है। देह को विसर्जित करने से कोई समस्या का समाधान नहीं, क्योंकि जो मन है, जिस मन के द्वारा मन में इतनी सारी समस्या है, ये मन ही हमारे साथ आने वाला है। उसका तो ये देह को छोड़ने से कोई समस्या का समाधान होने वाला नहीं है। समस्या का समाधान होगा जब हम उस मायाधीश के शरण में जाएंगे। तो ईश्वर के चरणों में यही प्रार्थना करें, भगवान श्री रामकृष्ण माँ शारदा देवी स्वामी विवेकानंद के चरणों में यही प्रार्थना करें कि हम उनकी शरण में जा सकें, उनके प्रा-, उनको प्रार्थना करें, और हमारे जीवन में कितनी भी बड़ी समस्याएं हैं, उन समस्याओं का समाधान के लिए वो हमको, हमको सहाय रूप रह, सहाय रूप हों और हमको इस प्रकार से अपनी शरण में ले लें। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।